उत्तर प्रदेश के जनपद हापुड़ में दुर्घटनाओं को रोकने के उद्देश्य से प्रदेश के सरकार के आदेश पर निर्देश पर सड़क सुरक्षा माह का शुभारंभ प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा ऑनलाइन लखनऊ से किया गया है। उसके बाद सभी जनपदों के अधिकारियों ने अपने अपने एनआईसी हॉल में बैठक कर मुख्यमंत्री के निर्देशों को सुना और फिर जनपद हापुड़ में सभी सहायक परिवहन अधिकारियों विजयपाल विधायक के द्वारा यातायात माह का शुभारंभ किया है। इस अवसर पर जहां एनसीसी के कैडेट्स भी भारी संख्या में उपस्थित थे, तो वहीं स्कूल के छात्र छात्राएं भी उपस्थित थे। इस अवसर पर एनसीसी कैडेट्स एवं छात्र छात्राओं को संबोधित करते हुए सहायक परिवहन अधिकारी महेश शर्मा ने कहा कि लगातार सड़कों पर दुर्घटनाएं बढ़ रही है, तो वही दुर्घटनाओं के बढ़ने का मुख्य कारण यातायात नियमों का पालन न करना है। इसलिए जहां सड़क पर निकलते हुए खुद यातायात के नियमों का पालन करें, तो वही अपने परिजन एवं सगे संबंधियों को भी यातायात नियमों का पालन करने की सलाह दे। इस दौरान हमारे संवाददाता से बात करते हुए सहायक परिवहन अधिकारी प्रवर्तन महेश शर्मा ने बताया कि सरकार के आदेश व निर्देश पर सड़क दुर्घटनाओं को रोकने के उद्देश्य से 21 जनवरी से 20 फरवरी तक सड़क सुरक्षा माह मनाया जा रहा है। इस दौरान जहां जनपद की जनता को यातायात नियमों के लिए जागरूक करने का उद्देश्य है, एनसीसी कैडेट्स एवं स्कूल के छात्र छात्राओं को यातायात नियमों का पालन करने के लिए जागरूक, साथ ही साथ जनता से दोपहिया वाहन चलाते समय हेलमेट एवं कार चलाते हुए सीट बेल्ट का प्रयोग करने की सलाह देते हुए नजर आए, क्योंकि सड़क पर खड़े यातायात विभाग के पुलिसकर्मी उनके चालान जैसी कार्रवाई करने के लिए तत्पर रहते हैं। उन्हें परिवहन विभाग भी उनके साथ चालान जैसी कार्रवाई करता है। इस सब कार्रवाई से जहां यातायात नियमों का पालन करने से बचा जा सकता है, तो वही अपने परिवार के साथ साथ खुद को सुरक्षित रखा जा सकता है। BCN NEWS के लिए हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट। बुलंदशहर की डिबाई में आज ब्लॉक की तरफ से किसान मेला लगाया गया, जिसमें खेती से संबंधित जानकारी किसानों को दी गई है। आपको बता दें कि सभी तरह का खेती से संबंधित सामान दुकानों पर टेंट लगाकर किसानों को जागरूक किया गया, जिसमें किसानों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया। किसानों द्वारा इस मेले की सराहना करते देखा गया है। BCN NEWS के लिए बुलंदशहर से जावेद खान की रिपोर्ट। फिरोजाबाद के टुंडला के उच्च प्राथमिक विद्यालय बन्ना में मिशन प्रेरणा को सफल बनाने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। कोविड 19 के कारण विद्यालय बंद है, लेकिन उच्च प्राथमिक विद्यालय बन्ना द्वारा एक प्रयास किया जा रहा है। इसी के अंतर्गत मोहल्ला पाठशाला आयोजन किया गया, जिसमें एक दिन बन्ना में, एक दिन काशीराम में मिशन प्रेरणा की रैली निकाली गई तथा मोहल्ला पाठशाला का आयोजन किया गया।
जिसमें बच्चों में बुद्धि का विकास और उन्हें पढ़ने की लगन हो, सब पढ़े जिससे बच्चे अच्छी शिक्षा प्राप्त कर सके। वहाँ की वहाँ की प्रधान अध्यापिका रजनी ने बताया कि विद्यालय की एक छोटी सी कोशिश है, इससे सभी ने अपने स्तर पर पढ़ रहे हैं और आगे भी इस तरीके से पढ़ते रहेंगे और प्रयास करते रहेंगे। इस पाठशाला में श्रीमती रजनी प्रधान प्राध्यापक उमा देवी कृष्णा कटारा, आभा रानी राजपूत, मिथिलेश पाल, प्रीति मौर्य और मदन मोहन उपस्थित रहे।
ये जो कोविड नाइन्टीन में जो बच्चे विद्यालय बंद चल रहे हैं तो बच्चे विद्यालय तक नहीं पहुंच पा रहे तो हम लोगों ने हमारे स्कूल ने एक प्रयास करा है छोटा सा कि हम जो है जगह जगह पे मोहल्ला पाठशाला लगाएं या चौपाल लगाएं तो जिसके माध्यम से बच्चों की पढ़ाई का कोई भी नुकसान ना हो।
फिरोजाबाद से BCN NEWS के लिए रिहान अली की रिपोर्ट। उत्तर प्रदेश सरकार की मंशा के अनुसार समाज कल्याण विभाग द्वारा मैनपुरी के देवी मेला प्रदर्शनी पांडाल में जिलाधिकारी महेंद्र सिंह के नेतृत्व में सामूहिक विवाह का आयोजन किया गया, जिसका शुभारंभ जिले के मुख्य विकास अधिकारी ईशा प्रिय ने किया है। मां सरस्वती के चित्र पर माल्यार्पण कर दीप प्रज्वलित किया। कार्यक्रम के दौरान 101 जोड़ों को दाम्पत्य बंधन में बांधा गया। प्रदेश सरकार की मंशा के अनुसार मैनपुरी के श्रीदेवी मेला पांडाल में जनपद के समस्त विकास खंड क्षेत्र से गरीब और असहाय व्यक्तियों की तलाश की गई और उनकी विवाह योग्य पुत्रियों का रजिस्ट्रेशन कराते हुए उनके पिता द्वारा तय किए हुए रिश्ते को मुख्यमंत्री योजना के अंतर्गत सामूहिक विवाह का आयोजन करते हुए उन्हें दाम्पत्य बंधन में बांधा गया। इस कार्यक्रम में सत्यासी हिंदू जोड़े के साथ साथ चौदह मुस्लिम समाज के जोड़ों चौदह मुस्लिम समाज के जोड़ों को दाम्पत्य जीवन में यापन करने के लिए जिलाधिकारी ने आशीर्वाद देते हुए योजना के अंतर्गत प्रति जोड़े उनके खाते में पैंतीस हजार की नगद के साथ साथ दस हजार का सामान दहेज के रूप में दिया गया। तो वही सभी जोड़ों को सामूहिक विवाह कार्यक्रम योजना का प्रमाण पत्र भी दिया गया। उनके खुशहाल जीवन की ईश्वर से कामना की गई। वही कार्यक्रम से पूर्व सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन भी किया गया था।
मैनपुरी में 93 जोड़ों की शादी हो रही है। इसमें हिंदू भी हैं, मुस्लिम भी हैं। और जो नियम सरकार ने बनाए हैं कि कन्या के खाते में धनराशि भेजने का है, उपहार का है, उन सब का भी पालन किया जा रहा है। भोजन वोजन की व्यवस्था, जो भी चीज़ें हैं, सभी का पालन करते हुए 93 जोड़ों की शादियाँ आज करवाई जा रही हैं। जितने आवेदन हम प्राप्त हुए सबको हमने बुला लिया। हाँ, बारह लोग का निकाह है, 81 लोग हिंदू हिंदू धर्म के हैं, बारह लोग मुस्लिम। कन्या खाते में पैंतीस हज़ार रुपये भेजी भेजी गई है और दस हज़ार गिफ्ट दिए गए हैं। उसके अलावा आयोजन की व्यवस्था हम लोग करवा रहे हैं।
BCN NEWS के लिए मैनपुरी से मोहम्मद आसिफ की रिपोर्ट। सरकारी स्कूलों को खोले जाने को लेकर प्रबंधकीय शिक्षण समिति के बैनर तले स्कूल के प्रबंधकों ने कलेक्ट्रेट में प्रदर्शन कर जिलाधिकारी को मुख्यमंत्री को संबंधित पत्र सौंपा।
corona संकट काल के बाद से ही जिले की सभी प्राथमिक व उच्च प्राथमिक विद्यालय बंद है, जहां स्कूलों को खोले जाने को लेकर कोई भी गाइडलाइन नहीं आई। ऐसे में स्कूल के प्रबंधकों ने मुख्यमंत्री को संबोधित पत्र सौंपकर स्कूलों को खोलने की मांग की। पत्र सौंपकर मांग की कि जिले में अक्टूबर माह तक सभी प्रकार के सिनेमा हॉल, मॉल व कक्षाओं की परीक्षाएं शुरू हो गई। पत्र सौंपकर मांग की गई कि जिले में अक्टूबर माह तक सभी प्रकार के सिनेमा हॉल, मॉल व कक्षाओं की परीक्षाएं शुरू हो गई है, लेकिन प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालय को खोलने को लेकर कोई भी अधिसूचना जारी नहीं हुई। इससे हम लोगों को काफी हानि हो रही है। वहीं हजारों शिक्षकों की रोजी रोटी पर भी संकट खड़ा हुआ है। स्कूलों के प्रबंधकों ने विद्यालय खोले जाने की मांग भी की है।
मामला यह है कि कोविड नाइन्टीन में प्रदेश के सभी विद्यालय बंद थे, लेकिन विगत अक्टूबर से ही माध्यमिक से लेकर के जो है महाविद्यालय, विश्वविद्यालय सभी खुल गए और इसे जो है केवल एक से आठ तक के विद्यालय नहीं खुले। और ऐसा लगता है सरकार की दृष्टि कुछ ऐसे विद्यालयों पर जो है टेढ़ी है, क्योंकि इन बच्चों का भविष्य अंधकार में पड़ा हुआ है। और इसमें तमाम लगन हुए, चुनाव भी हुए, भीड़ भाड़ रहती है, बसें चल रही हैं, सारे चीज़ खुल गए, जो है रेस्टोरेंट खुल गए और जो है ये कोचिंग सेंटर खुल गए, सब कुछ खुल गए, लेकिन एक से आठ तक के विद्यालयों पर नहीं खुला।
BCN news के लिए मिर्जापुर से अजय दुबे की रिपोर्ट। मिर्जापुर के गंगा किनारे बालू खदान पर डीएम ने दलबल के साथ छापेमारी की तो हड़कंप मच गया। डीएम पूरी टीम के साथ देहात कोतवाली स्थित नेवढ़िया गंगा घाट पर बालू खदान खनन पट्टे पर पहुंचे। जिस समय डीएम वहां पहुंचे, बालू खदान पर बालू की लोडिंग चल रही थी। मौके पर डीएम ने बालू लदे हुए चार ट्रैक्टर और एक मिनी ट्रक व बालू लद रहा एक जेसीबी को भी पकड़ा है। पकड़े गए गाड़ियों को देहात कोतवाली थाने में ले जाकर कार्रवाई की गई। डीएम का कहना है कि यह लोग अवैध खनन करते हैं, जिसमें यह कार्रवाई हुई है। BCN news के लिए मिर्जापुर से अजय दुबे की रिपोर्ट। ककवन थाना क्षेत्र के फतेहपुर गांव में अचानक पेड़ से राष्ट्रीय पक्षी के गिरने से कुछ समय पश्चात मौत हो जाने पर पूरे गांव में बर्ड फ्लू की दहशत का माहौल बना हुआ है। फतेहपुर निवासी प्रदीप कुमार सिन्हा ने बताया, अशोक अवस्थी के घर के आंगन में अचानक मोर गिर पड़ा। घायल अवस्था में पड़े मोर को कुछ समय बाद मौत हो गई। प्रदीप कुमार ने बताया कि मैंने तुरंत 112 नंबर मिलाकर पुलिस को सूचना दी। सूचना मिलते ही ककवन थाना प्रभारी संतोष कुमार ओझा व वन विभाग की टीम मौके पर पहुंची। वहीं कानपुर सहित अन्य जिलों में फैले बर्ड फ्लू के चलते पूरे गांव में दहशत का माहौल बना हुआ है। इस बाबत पूछे जाने पर वन दरोगा ताहिर खान ने बताया कि राष्ट्रीय पक्षी मोर की मौत की सूचना मिली है। मृतक मोर के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम हेतु ककवन के अस्पताल ले जाया गया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही मृत हुए मोर की सही कारणों की जानकारी मिल पाएगी। BCN news के लिए कानपुर से विवेक मिश्र की रिपोर्ट।